हेलो स्टूडेंट, जय श्री महाकाल। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे YouTube channel U Victor Gyan के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो आज का हमारा जो वीडियो सेशन रहने वाला है उसका टॉपिक होगा बीएसएफ, एसआई और जेई की जो वैकेंसियां हैं उसके प्रीवियस ईयर कट ऑफ के बारे में 2023 का हम डिस्कस करेंगे, जिसके बेस पर आपको ये आइडिया लग जाएगा कि अब जो एग्ज़ाम होगा उसका लेवल क्या होगा, आपको किस तरह से अपनी प्रेपरेशन का लेवल शुरू करना है, इनिशियली आपको कितने मार्क्स की ज़रूरत होगी जो कि आपको इस एग्ज़ाम के फिजिकल के लिए अप्लाई कर सके। तो आइए चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो सेशन। और वीडियो शुरू करने से पहले सभी लोग अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कुछ लोग चैनल पर नए हैं, तो उनसे मैं यही बोलूँगी कि जल्द से जल्द हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि किसी भी वैकेंसी से रिलेटेड, भले ही वो स्टेट की हो या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की, हमारे इस चैनल पर सबसे पहले हर एक वैकेंसी की हर एक नई और पुरानी अपडेट अपलोड की जाती है, जो बिल्कुल ऑथेंटिक डाटा के साथ होती है, एकदम सटीक नॉलेज आपको प्रोवाइड की जाती है। तो इतनी इम्पोर्टेंट नॉलेज के लिए और इन सभी जानकारियों की प्राप्ति के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं कि बीएसएफ एसआई, देखो पिछली बार जो ये पेपर था 2024 का, ये हुआ था 6 अगस्त को। और मैं बताऊं कि बीएसएफ का एक रूल होता है कि एग्ज़ाम के 45 डेज़ या फिर मैक्स टू मैक्स 50 डेज़ में वो अपनी आंसर की और इसका जो रिज़ल्ट होता है वो डिक्लेयर कर देता है, ज़्यादा टाइम नहीं लेता है किसी भी एग्ज़ाम के रिज़ल्ट में या फिर उसकी ज्वाइनिंग में। तो आइए शुरू करते हैं हम बीएसएफ एसआई के प्रीवियस ईयर के कट ऑफ को लेकर, ताकि आपको अब कितनी कट ऑफ जाने वाली है उसका आइडिया लग जाए। इसमें दो पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर टू। हर एक पेपर 100 नंबर का होता है, तो टोटल जो आपकी कट ऑफ होगी वो 200 मार्क्स में से हम बात करेंगे कि 200 मार्क्स में से आपके कितने क्या होंगे जो कि आपको एक फिजिकल के लिए आपका कॉल आ सके। और अगर मैं बात करूँ इसका लेवल का, तो देखिए स्टूडेंट, ये कोई ज़्यादा हार्ड लेवल नहीं होता है, बहुत ही ईजी भी नहीं पर सटीक ठीक ठाक लेवल रहता है कि अगर कोई स्टूडेंट ने अच्छे से पढ़ाई की होती है तो वो 100 में से 60 नंबर आसानी से इसमें ला सकता है। इसमें बीटेक वाले एप्लीकेबल नहीं होते हैं, इसमें जिसने डिप्लोमा किया हुआ होता है वही लोग इसमें एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो ये चीज़ हो गई आपके एग्ज़ाम के बारे में। अब हम बात करते हैं कि सब इंस्पेक्टर के बारे में कि आपकी कैटेगरी वाइज कट ऑफ कितनी गई थी पिछली बार।
एक साइड मैंने मार्क्स नोट किए हैं, दूसरी साइड इसमें स्टूडेंट नोट किए हैं कि कितने स्टूडेंट को इसमें लिया गया था। तो टोटल ये होगा 200 नंबर में से कि 200 में से अगर जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट का 125 मार्क्स था तो उसमें वो फिजिकल के लिए उसको कॉल आ गया था। देखिए, इसकी कट ऑफ कम इसलिए भी जाती है क्योंकि कुछ लोग तो फिजिकल से डर से इसका फॉर्म नहीं भरते हैं और कुछ लोगों ने डिप्लोमा नहीं किया होता। लेकिन अगर मैं बताऊं आपको कि जिसने भी डिप्लोमा किया हुआ है वो ये फॉर्म ज़रूर भरे। एग्ज़ाम क्लियर होना ना होना, पास होना या फेल होना वो एक अलग चीज़ है, लेकिन एग्ज़ाम का फॉर्म भरे, एग्ज़ाम देने ज़रूर जाएं। तो 200 मार्क्स में से जिसके भी 125 मार्क्स भी आए हैं तो वो इसके लिए क्वालिफाई हो जाएगा फिजिकल के लिए। तो जैसे कि किसी ने अगर पहला जो पेपर होता है वो बहुत इजी होता है, किसी ने अगर 60 मार्क्स भी लिए हैं या फिर किसी ने अच्छा परफॉर्म करके 70 मार्क्स लिए हैं तो पेपर सेकंड में तो सिर्फ उसको क्वालिफाई मार्क्स ही चाहिए होंगे, यानी 120 में तो उसका सिलेक्शन श्योर है। तो आप देख सकते हैं आपकी थोड़ी सी मेहनत आपको एक गवर्नमेंट जॉब दिला सकती है। तो जिसके भी 200 मार्क्स में से जनरल कैटेगरी में 125 थे, उसके 18 स्टूडेंट को इसमें लिया गया था। और मैं बताऊं, बीएसएफ का रूल होता है कि 6 गुना लोगों को पास करती है, कि जैसे अगर इसमें वैकेंसी है चौवन तो इसमें 6 गुना पास करती है तो 9 चौके चौवन, नौ इंटू छः, तो ये चौवन पोस्ट पर आ जाती है, यानी 6 गुना का इसमें रूल होता है। तो टोटल मार्क्स हो गए 200। ईडब्ल्यूएस में 200 में से 116 के मार्क्स जिस भी कैंडिडेट के थे वो इसमें क्लैरिफाई हो गया। ओबीसी के 101, एससी के 111, एसटी के 103, जिसमें कैंडिडेट कितने थे इसमें 51, एससी के 6, एसटी के 3 कैंडिडेट्स। तो ये हो गई आपके सब इंस्पेक्टर की। और अगर मैं बात करूँ जेई सब इंस्पेक्टर इलेक्ट्रिकल की पोस्ट के बारे में, तो इसकी कट ऑफ भी वही 200 मार्क्स पर जाती है। जनरल कैटेगरी की 120 नंबर पर आपका सिलेक्शन हो गया है, यानी फिजिकल के लिए आपके पास कॉल आ जाता है। स्टूडेंट इसमें 25 लिए गए थे। ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ गई थी 116। तो आप देखिए कि 200 में से 116 कोई ज़्यादा नंबर नहीं है, बहुत ही कम मार्क्स है आज के कंपटीशन को देखते हुए। इसमें दो बच्चे लिए गए थे। एनवी का मतलब ये होता है कि इसमें आपके पास में कोई वैकेंसी नहीं थी ओबीसी के लिए। एससी में दो, 200 में से 102 नंबर जिसके आए थे वो क्लैरिफाई है। एसटी की मैं बात करूँ तो इसमें कोई वैकेंसी नहीं थी। तो इस तरह से आपका पूरा का पूरा जो मैटर है वो 200 नंबर में से अगर किसी ने 130 या 140 भी आज की एग्ज़ाम की मैं बात करूँ, यानी इस साल जो एग्ज़ाम होगा, अगर आपके 140 नंबर भी है तो भी आपके पास फिजिकल का कॉल आएगा, ये श्योर है। क्योंकि आधे लोग इसमें फॉर्म इसीलिए नहीं भरते क्योंकि उनको फिजिकल का डर रहता है, और कुछ लोग इसको बहुत बेसिक मान करके फॉर्म अप्लाई करना भूल जाते हैं। तो आप ये गलती मत कीजिएगा और आप ये गलती मत कीजिएगा और तो इसीलिए आज का जो हमारा वीडियो सेशन रहने वाला है तो उसके बारे में आपका जो ये टोटल मार्क्स है वो 200 मार्क्स में से होगा। तो 200 मार्क्स में से आपको ये करना है कि आपको 140 का तो एवरेज स्कोर लेके ही चलना है, जो कि आपका हाईएस्ट स्कोर हो जाएगा। और इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती तो आपको डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए यूज़फुल होगा। और जो भी लोग अब B S F S I J E की एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सभी के लिए मेरी बेस्ट विशेज़ है। तो वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.